आपके लिए 92 न्यूज लाया यूट्यूब पर एंटर्टेन्मेंट, बेश्चुमा टॉक्शोज और फेवरिट विडियोज, अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अब्रेट्स जानने के लिए बेल आइकन क क्लिक करें जो महास था, उसके तमाम जो अरकान हैं और अब उनके मताबिक उनके तादाद को बाइस तरीस हो चुकी है, वो सारे के सारे पीटिया में शामिल हो गए है, मनेजबी हैं, पीजबी हैं, जो रहे हैं माजी में, आपके खाल में, सौ दिन का जो वादा इमरान खान ने किया ह ये इम्रान खान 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 वफा कर पाएंगे, अपना एहद पूरा कर पाएंगे, क्योंकि इसके लिए सूबे में भी टू थर्ट मिज़ॉरिटी चाहिए, वफाक में भी दो तेहाई एक्सिरिया चाहिए, जीकि इस सब वादे एक तो इस बात से मशुरूत हैं, कि एलेक् का, वो भी सिंसेर हों, अब आज खुसर अब उक्तियार साब कहते हैं कि तीन तीन दुबा वजीराजम बनें लेकिन वो मुखलस नहीं थे, इस क्लाट के साथ, तो ये खुद कितने मुखलस हैं, ये भी हर हकूमत के अंदर, इक्तिदार के मुझार लूटते हैं, पर बनाई थी, कि हम थोड़ा सा जरा अपना वजन बढ़ा के तो पिटी आए में जाएंगे, बाकी लाए सिंसेरिटी की बात तो आप इस से इंदादा कर लें, वो कहते हैं कि ये यहां पर सबस्बदा बाग दिका कर चले जाते हैं, लहोर के बासी हैं, उनका जदा सफर ज कुछ भी नहीं है, इसके लिए टेक्निकल भी है और ये प्रोलिटिकल विल का जदा पुक्ता है, इस नारे का वोट तो है जुरूबिय पंजाब में, शकीरन कोई वोट तो होगा, मेरा शक है कि शायद होना चाहिए, नहीं तो क्यों नारे लगाए हैं, क्यों कि पिछली मर करने प्रणित, ममूत के साथ हैं, उनके ग्रुप में, कभी उनके खिलाफ हैं, कभी जहांगीतरीन साब से मिल जाते हैं, पर उधर चले जाते रहे हैं, तो यह अब तो खेर जहांगीतरीन साब वहान नहीं रहे ना, स्टेक ओल्डर, अब तो क्या हा गए है, लोधरा आगे तो निजामे साथ लेकिन ये दावा किया गया कि तमाम की तमाम जुरूबी पंजाब की सीटें जो हैं वो हम जीत लेंगे और इम्रान खान साथ की जोली में डाल देंगे मतलब फॉर्बूला तो यही है और हो सकता है कि ऐसा ही हो मतलब है कि और शायद उसके बाद इस तरह जुरूबी पंजाब के अवाम मुझबूर करें इनको कि यहारा आपने काया कि कोई अड्मिनिस्ट्रिटिव यूनिट बनना चाहिए मतलब मैं तो उसके खलाफ नहीं हूँ लेकिन ये देखे रहे हैं ये लोग मुखलस नहीं है अपने हवाम वोटर्स के साथ मुखलस नहीं है इनोंने बेशाद धोका दिया उनको साहिए तो अभी हम कोशिश करेंगे हमें हमें जोइन कर रहे हैं राना कासिम नून साथ पाकिसान तरीके इंसाफ कि अब तो रहुमा हो गए उनसे भी हम जरा चीज़ेंगे रोड मैप क्या है लेकिन रिजामी साथ आपके खाल में नून लीग जो है वो बन्यादी तोर पर वहाँ पर क्या बहुत पर कमजोर होगी जनूबी पंजाब में जो प्रसेप्शन दिया रहा है जनाब जी सारे वो इलेक्टिबल्स है जो पीटियाई में आ गए हैं लेकिन क्या इनको टकर देने वाले पीम एलेन के पास आप लोग बचेंगे वहाँ पर उनने कहा कि मैं ग एलान किया कि वो पीम एलेन में चामल नहीं लेकिन उनके खिलाब मियानवाज श्रीव टिकरटी करेंगे वो तो एक उमीदवार फाल हैं अब बाकी क्या पोजिशन है ये एलेक्शन के मौके पता लगेगा आ के लेकिन क्लीन स्वीप को ऐसी अजूबा रोजगार बात नही क्लीन स्वीप हुई पीम एलेन के लिए और वो स्वीप होगए जो पीपल्स पार्टी वाले थे मास होए सेद अमद ममूत के जो एक वहां के मशबूत उमीदवार है और वो पीपल्स पार्टी के उनको ये नहीं हरा पाएंगे पीपल्स पार्टी के पास भी पंजाब में बस वही बचे हैं आजाके मख्थू मैं ममूत के लावा पूरे पंजाब में अगर आप देखें तो शायद कुछ टकर देने वाले लोग भी थे जैसे नदीम अफजल चान है तो वह भी अब चले गए तो अब पीपल्स पार्ट आपको बड़ा फोकस कर रहे हैं और चुकर बिलावल की आज़त नहीं है और अपना काम देखना तो सिंध में आकर देखें आए आप अजिए आपने जिकर कर दिया है वाईसे मैं जिस पर गुफ्तुगवा आपसे करनी ही थी प्रोग्राम में लेकिन चले करी लेते हैं तो ये वैसे कोई खुद मजाग उडवाने वाली बात नहीं है जो खुशी शाह साब ने किया है जी के तरकी देखनी है तो आप सिंधा कर देखें सिंध का कोई एक शेहर तो बताएं कि जहां पर तरकी देखी जा सकती हो वो गुर्बत और पसपांदगी जो है में डूबा हु और चले अर्बन सिंध है रह deben और वो एक अलाग कहनी है जी और देखी सिंध का भी एई हाल है बुरा उससे भी बुरा उससे भी बुरा मतब यह तो शेहरों में तो शेहरों में फिर कोई निजाम जी को रहने है लेकिन देखी सिंध में तो बहुत बुरे हालाँ मात ना से प्रिश का कोई निजाम सेरे से मौजूद है और वो जो सिंद की गुर्बत है ना जो वो पजाब में सुआए साउध और पजाब के दूर अफटाद हलाकों में आपको कही नजर नहीं आएगी और वो बिल्कुल ठीक है रहे हैं और वो गुर्बत का आलम महाँ पर ये है कि उन लोगों के लिए वो बारा पंदरा सो रुपे की जो बेनजी इंकम सपोर्ट प्रोग्राम की रखम है वो इतनी बड़ी है कि वो उस रखम की वज़ा से पार्टी के लॉयल रहते हैं वो खाली नहीं है कई वज़ुआत हैं कई वज़ुआत होसकते हैं लेकर बियाएएए ऐस्प वोटो का वोट प्रुना पका है हाँ वोटो का बिल्कुर सही है और अब उसके बाद इस फैक्टर ने जब वोटो साब का अलेमन्ट थोड़ा कमजोर होना शुरू हुआ जदा मैं उसके बॉर्ड पे रहूं काफी देर इसकी तश्कील में मेरा भी कोड़ा सा रोल है यह बड़ा काम्याब प्रोग्राम है जिसको वर्ल्ड बैंक नमीज रहा है एक पौवर्टी का एक नेट है जो इसको दूसरे मुलकों में भी एमिरेट करने ही कोश्की जा रही है अच्छा अच्छा अब मैं इसे बेश्टर के रहना कासिम साब हमें जोइन करें और हम उसे बाचित करें मैं कुछ और मोजगात की तरफ बढ़ जाता हूं निजामी साब एक तो यह है कि उस पर जो चेर्मन नाब ने नोटिस लिया था 4.9 बिलियन डॉलर इंडिया भेजने मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक जो नोटिस ले लिया उस पर आज दिन पर बड़ा शोर शराबार आ है उसका बड़ा चर्चार आ है और बहुत तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है चर्मन नाब को कहा जा रहा है कि जी आप इनको पार्लिमेंट में बोलाया जाए और से वजाए तलब की जाए उस पेशल कमेटि को पार्लिमेंट की बना दी जाए उस कमेटि में नको तलब किया जाए और मुखलिफ वजरा की जाने चे खूद पर बाता कि प्रॉग्रम में मैंने कई दूआ नईब के रोल को नईब की हायत तर्कीबी को और इसके कांसिप्ट उसके लिए ये नयब बनी जिस तरह बद्रामे जबना खुद मिया नवाज श्रीफ का इतसाब बेरो ता सहिफ और रहमान वारा वारा वो भी कोई अब देखें सियासेदानों ने खुद उनकी कुटाही हैं अब आज देखें वो नुवा पढ़ रहे थे वजीर राजम खाकारा बासी के हमारी अपनी गलती है के खुरशीद चाने और मैंने मिलके इनका नाम दिया था लेकिन इसके बावसर ये नैप को विच हंट जो है ना ये परसेप्शन नहीं देना चाहिए कि हम विच हंट कर रहे हैं अब ये केस जो है बड़ा आइडियल केस है कि इतनी बड़ी रिकम जो है बिलियन जो वर्ल्ल बैंक ने तरदीद कर दिया है स्टेड बैंक तरदीद कर दिया है एक मीडिया की रिपोर्ट है एक चैनल लें जिसका किबला जो है हम सब को पता है कहां पर उस पर ये रिपोर्ट चली और नेप के चैर्मेन उसको ले उड़े अब अख़वारी रिपोर्टे पर तो हमारा काम है कि हम चले हम भी तस्दीव कर रहे हैं हम भी कर दें चले इस पर तफसील से वाथ करने की जोड़त है थैंकियो वर्यवारी जी राना जी राना सालेकम कैसे मज़ाज है जी आरिफ नजामी अर्स कर रहे हूं वाइसलाम नजामी साहब खरीयत ठीक ठाक है अच्छे ये बताएं कि ये आपको मबारे को जनूबी सुबा महाद तो अभी हम बात कर रहे थे कि ये माजी में ये कहते तो आपने जो रहनमाई करी वो बिल्कुल ठीक हैं सिंबॉलिक करी लेकिन इस में इस बाकी लोगों को दोश देने की बजाया आपके अपने जो साती हैं जो आम तासर है कि आप सिर्फ इक्तिदार का मज़ा लूटने के लिए अब पहले आपने ये ये महाद बनाया और सिंसिर्टी और पॉर्पर्स है इजामी साब इस पे मैं अर्श करूँ ये थोड़ा सा पॉलिटिक्स से और रिवायती सियासत से बढ़के एक चीज़ हो रही है प्रिटिकल पार्टी से भी ये उनकी वबस्तिगियों से भी ये बाला इन से उपर की चीज़ है असले बन्यादी हकूग की फरहमी जी गेर मुनस्वाना वसाहिल की तक्सीम जी पस्मानगी गुर्बच जहालत बेरोजगारी ये महकूम खिता बन गया है निजामी साब जो भी आते है इसको वो महकूम समझते है कि ये उसका मफ्तुवा इलाक है और अब तो ये बढ़ बढ़ के सतर साल की जो बरबादियों की फसल बीजी गई अब मैं समझता हूँ कि ये मजरुवा इलाका हो गए ये हम लोगों ने इसम्बली के फ्लोर पे भी इन नामहरूमियों की और बहरूमियों की हमने सारी दास्तान बयान की देट इस उड़ रिकॉर्ड उसके बाद हमने कोशिश की और जब ये सुबह महाज बनाया तो हमने उपनली कहा कि बुजे रोट अगेंस्ट एनिवन हमारा तो वन पॉइंट अजेंडा है जी के आप जनूबी पंजाब को अड्मेस्टेटिव बन्यादों पे प्रोविंस क दर्जा दे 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 नो लिग्विस्टिक किसी किसम की स्यासी मनाफरत नहीं किसी किसम की कोई लसानी तास्व नहीं बिलकुल है कि यह अन्गवनेबल प्रोविंस हो गया है और एक रजीद सिंग का माइंसेट है जो पिछले दस दाइउं से इसको चला रहे हैं कि गोक्षब सबसे पहले पीर साब पगाड़ा तश्रीव लाए फंक्शनल लीक के जो है एड़ जी डिये के उन्होंने इज़ार एज़ारे यक जहती किया लहूर में जो हमारा सेक्रीटियेट है उसके बाद पीबस पार्टी का भी एक डेलिगेशन आया फिर पीटी आई के डेलिगेश लवदा डेट एरिया जी कि किसी ना किसी तरह हमारी मेरूमी खता हुआए जनूबी सुख चीडिख है अच्छा राणासाब एक मुख़र ब्रेक का वक्त हो गया है ब्रेक ले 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 राद आदमे मुगमल कर लिजाएंगा कुछ और चीज़ें भी आप से प्रेके बार दोबारा खुशामदीद के दें आपको हमारे साथ राना कासिम नून साथ मौजूद हैं आप पाकिस्तान तरीक अंसाफ के रानूमा हैं आज जम हो गया है इनका महास पाकिस्तान तरीक अंसाफ में अब रहन साथ एक चीज़ जो आपसे पूसा चारा था मैं कि आपको इस बात का किस हद तक यकीन है कि तरीक अंसाफ जो है वो पंजाब से भी और मरकज में भी टू थर्ड मिजॉरिटी ले पाएगी सौधन का एलान तो कर दिया लेकिन कल को अगर यह कह दिया गया कि जनाब हमारे पास तो देखें मिजॉरिटी नहीं मिली हमने तो का था मिजॉरिटी की सूरत में यह होगा तो फिर आपके अप्शन रहे जाएगा नेशनल कंसेंसिस की कि तमाम पुलिटिकल पार्टी अपना इंपूट डालें इस पे कंसेंसिस बिल्ड करें और फिर एक फेडरेशन को मजबूत करने के लिए मजीद एकाईयों की जो जरूरत है उसकी तरफ हमें जाना चाहिए और अड्मिस्टेटिव जो है बुनियादो में तो उसमें जो उन्होंने एलेवन पॉइंट से जेंडा पेश किया उसमें एट्थ नंबर पे जो है वो गालेबंज ये है के फाटा का मरजर होए केपी में और सदरन पजाब का एक सेपरेट प्रोविंस होना चाहिए इंतजामी बनियादों पर तो इस एशोरेंस वी व पेर्मेन ने पार्टी की मशावरत और जनूबी सुवा महाथ की साथ डाइलॉग करने के बाद हमें इन राइटिंग दिया जी पहले जो दो प्रोविंस काफी शाहिए ना हो यह जो आप कह रहें कि जी उन्होंने अपनी तकरीर में आटवे नमबर पर इसको रख रख दिया आप पीपल्स पार्टी अपनी तकरीर में चौते नमबर पर बता दे कि हम सुबा बनाएंगे तो क्या आप उठकर पीपल्स की दस साल से उसमें कोई आउटपूट नी निकला उसमें कती तोर पे वहां के लोगों की महरूमी का एसास नहीं किया गया हमारा किसी पुलिटिकल पार्टी के साथ अलाइंस या अमल्गमेशन कह लें या एक पेज़ में आना एक कौज के लिए तो इसको तो हेल्दी साइन करें वोई नीड दा पार्लिमानी स्पोर्ड जी हमने जो हमारा वसेब है उसके शायर ने अदीब ने साफी ने तो सूबा नी बनाना मेंबर पार्लिमेंट्स ने बनाना है कांस्टिश्टिश्ल अब्लिगेशन जे जी रहां साथ मेजॉरिटी इस रिकॉाइड इन अफसी जमातों से बात करतें अब तो आप पीटी ईाई में शामल हो गए तो यह तो पीटी आई का काम है कि कनसिनस्स पैदा करें और मुझे शींस्टिश्टिश्टि अ तो उसक्त ये अपनी तहरी शुरू करते हैं, आपने उसक्त शुरू किया है, जब ये अपने आखरी दमों पर आप चंद अफ़ते रह गें, तो आपने जुनूबी पंजाब का नारा लगाया, तो लोग दो ही समझेंगे, कि ये सियसी नारा है, आप खुद इससे मुखलस न लगाया, पीपर्स पार्टी ने वहाँ पे रेजूलिशन पास्क कराया, नैशनल इसम्बली से सैनेट में ले गए, वहाँ पे कमिशन कांस्टिटूट हुआ, फ़रतुला बाबर साब के सरकर्दगी में, और मजए की बात देखें, कि मुकदर का जो है, मुकदर का फैसला क जनूबी पंजाब का और एक के एक सैनिटर को चेर्वेन बना दिया जाता है, सिर्फ मैं समझता हूँ कि उसके बाद पीम एलेन ने उस अपनी पहली फरस्ट रेजीम में पंजाब इसम्बली में दो रेजूलूशन पास कराए, एक के बहावल पुर को सूबा बना और एक जनूबी पंजाब को बनाएं, मैं समझता हूँ कि ये तफरके की बात थी, पुलिटिकल माइलेज की बात थी, पॉइंट सिकेरिंग की बात थी, एटीन्थ हमेंडमेंट होती है निजामी साब, उस में तो पुलिटिकल कंसेंसेज हो जाते है, डेवलूशन के हवाले से, के पी के नाम रखने के हवाले से, थर्ड टाइम प्रीमिर्शिप के हवाले से, तो जो सबसे सेंस्टेव इशु था, के पंजाब हैस बिकम नो अन्गवर्नेबल, और तीनो सूमों से गाली पड़ती है पंजाब को, तो खुदारा इसकी असल छेप में ले है, जो रजीद सिं है के वो ही नीडिड़ अप पुलिटिकल स्पोर्ट, हम अपने लेवल पे अवाम की वाज उठा के निकले हैं, किसी ना किसी पुलिटिकल पार्टी से तो हमने एक पेजब आना था, अगर हमारी आवास को तक्वीयत मिलिये है, जी राना साब आपके जहन में जो जूरूब मेरा भी इस वालता मुखलिव अंदाज से, कि खुसर बखतार बरकुदार है मेरे दोस्पी हैं, कितनी तक्रीरे उन्हों ने की, कितनी आप लोगों ने की, क्या कोई रेजुलूशन मूव किया चार साल में, ये मामला तो आपने खुद भी दबाए रखा, आपने रंजीत स करने में तर दोर तो ये दिखाशा ही काई ये आपको पता है, जिस पार्टी में आप रहे हैं पहले पीएम एलेन, वो भी कोई मिया नवाशी को कोई शिजाद सलीम कहता है, को मुखले आजम कहता है, गुवरनिस तो ने को की नहीं लेकिन आप चार सार उनकशार चलते रहे अब एन एलेक्शन के मौके पे आपको ये सारी बातें यादा आगें। नहीं थी, रसाई नहीं थी, तो किस तरह पॉसिबल था कि ये चीज़े इतनी आहम सेंस्टेव इशू जालोते, जब मैं रजीद सिंग माइंसेट की बात करता हूँ, वो ये एक बड़ी डुमेन होनी चाहिए, काबल से देली तक की उकवरानी होनी चाहिए, और उसमें ये बेंक, एशियन बेंक की रिपोर्ट देके हैं, हेल्स सेक्टर देके हैं, एजूकेशन सेक्टर देके हैं, ये तो क्लीन ड्रिंकिंग वाटर की अहलत देखें वहाँ पे, ये तो हम आपसे मतविक हैं, तो फिर एक बहुरूनमी जब जनम लेता है, ये आप इस तरह नहीं कि रहे हैं, और आप देखेंगे, कि जनूबी पंजाब में कोई पुलिटिकल नो पुलिटिकल पार्टी कैन अफोर्ड टू अपोस इस सद्रन पंजाब इशू, ये लोगों की आवाज है, किसी सियसी जमात को कैनिडेट खड़े करें, कोई पुलिटिकल प्रेशर ग्रूप ह लोग अपने अंदाने वाली डसलों के लिए कोई बहतर मुस्तक्बल देख रहे हैं, और हमें गूड इंटेंशन के साथ निकले हैं आचा, राना साथ, आप मुझे ये बताईए कि आप जैसे निजामी साथ ने पहले सवाल किया था और आपने कहा कि अब ही आप कह रहे थे कोई सुनने वाला नी था, हमारी कोई रसाई नी थी, हमारी कोई शुनवाई नी थी, तो सर तो अगर ये अहलात थे तो आपको 2014 में एक साल के बाद रिजाइनिटर के बाहर आजाना चाहिए था, ताकि ये लोग आप पर डाउट ना करते कि आज आप सियासत सिर्फ कर रहे हैं, आप ने तो पूरी विजारते हैं, आप में से बेशता लोगों ने इंजॉय की पांच साल तक, और फिर आप बाहर नगी, ने तो समझेंगे, एक सियासी कैदेबा मुशक्कत से अजाद हुए हैं जी, और उस में आप जो फर्मा रहे थे, कि हमने खासे अरसे से कोशिश की बात कर रहे हैं की, चीजों को बेहतर कर रहे हैं की, मौमलाद को बेहतर कर रहे हैं की, लेकिन प्राइरिटीज आर टोटली इंटारले डिफरेंट जी, ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया, रहना कासिम नून साब आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत की, अगर, मेरी एक उजारेश है, जी, मेरी एक उजारेश है के देर आया, दुरूस्त आया, अची चीज़ है, एक बैटर कॉल है, जेन्मन कॉ अची आप मैं पर बात करने के लिए तो एक पर मुछसर ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद ज़र वापस आते हैं, तो वो जो हम पहले बात कर रहे थे, ये नैब में जो शोर मचा वाई है, ये नैब की वज़ए से पारलिमेंट में, उस पर बात करते हैं, कॉछ और सीज बहला मामला है उस पर वजिर आजम ने जो आका था किया जी इतना वाशिप पल्जाम लगाने के अवाले से एवान जो है एवान चेर्मन को तलब करें और उन से पूचगर्च की जानी चाहिए अब उसके वजाहत नैप की जाने जाने है कि जी मीडिया रिपोर्ट पर ये नो प्रोग्राम में इसको जब तक ये कुछ सारा शोर नहीं बचाता मैंने इसको डिसकाउंट कर दिया था क्योंकि मेरे जैसे आम फहम सादा जेन आदमी को भी नजर आ रहा था कि ये सही नहीं हो सकता तो जिब नैप के चेर्मन साफ जो हैं जिनको बड़ी कंसंसिस लाया गय कि हर वो ट्वीट पे हर प्रोग्राम पे और हर किसी के बयान पे वो किसी की पगड़ी उचाल दे यह नहीं पर कॉंसर्प्ट है ना यूर ग्रिटी अल्लेस प्रूवन अधर वाइस जो कानून हमारे हां जो हो बलकुल उल्टा है अब उसका नदीजह है कि आपने जो इसको प्री एलेक्शन डिकिंग का नाम दिया है प्राइम अनुसर ने वो ठीक दिया है और इनकी वज़ाद जो है बड़ी अजीब सी है के जी इस आवो हमने तो हाक है लॉंडरी की तरह एक तखीक करना और यह अखबारी रिपोर्टों पर यह मिल्डिया की रिपोर्टों पर ब एटिजाए चेनि लगां कि क्यों ना बुलाया जाया को सुप्रीब है जी जाय को एगर अगर अ अँर थाश को मुल्समने क्टरे वे लाके खड़ा कर दिया जाता है बिला तख्सीस नेब में उनको जरीर रुस्वा की रहता जिससे साबत हुआ है तो वाय कांट दी नेब चेर्मेन भी समेंट टू बलके मैं तो इससे भी ददा वाज़ बात करूँगा नेब चेर्मेन को इतने बड़े फोबा के बात रजाइन कर देना चाहिए खुद जी जिए उनसे ले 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 लेना चाहिए जिम्मेदारी तस्क्रीम करते हुए यूकर मैं नी समझते है कि जो शिखस ऐसी बात करे वो एहल है सुद्धधा साधर रफिक साब कह रहे हैं कि चेर्मेन नैब जो है वो तश्वीशनाक सुरुतिहाल का नोटिस लें, गयर कानूनी दबाओ का सलसला बंद होना चाहिए अब उनको ये लग रहा है कि ये जो कुछ हुआ है, ये दबाओ में हुआ है ये चेह मैं नाप साब ने दबाओ में ये आकर किया किसी के दeखे हैं, बात ये हैं कि मैं तो निये ये इतने हसंद तक जाओंगा कि दबाओ थाया और हुआ है, अटॉनमेंस से अपने काम में ये तो नहीं कोईगा को दबाओ ये लेकिन, वो ये कह सकते हैं कि जो भी किया है, वो सोच समझ के निए किया, इस अद तक तो बहुत मानने वाली है। वाकी आम आदमी तो ये तासर लेगा जो टेलिवीन देखने वाला है, मेडिया वाला है। कि यार ये वाकी ये नौाज शरीफ देखने हैं इसमें दो पहलू हैं जो बड़े खतराक इसलिए नैप के चेर्वेन साब को इत्यात करने चाही थी। एक तो ये रिकम इत्नी बड़ी है। दूसरा इंडिया। ये पाकिस्तान कोई बनाना रिपब्लिक नहीं है। कि मिया नौाज शरीफ ने क्या यार एंडिया पेख दियो, मेरे यार मोड़ीनों है पैसे पेख दियो। ठीक है नजी एक तो ये मसले है। तूसरा इंडिया का मसले है। क्या पाकिस्तान में स्ट्रेट बैक नहीं है। पाकिस्तान में बिलकुरी हकूमत इतनी नौाज शरीफ ने परसलाइस कर ली थी कि वो इस तरह गाम कर सकते हैं। ये सोचने वारी बातें थी हैं। ये हमको बनाना रर्पब्लिक तो नहीं है। बहुत सारी चीज़ें लगती हैं ऐसी कि जो बनाना रर्पब्लिक पर लिए फ्रेंक्ली है। लेकिन इतनी भी लोटनी बची हुए। जनाब पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर एक बाशूर में होते हुए इन्हें अगर बिल्कुल ये इसकी अकल से बेबैरा हो जाया तो ऐसा काम कर सकते है। फिर पाकिस्तान में इतनी मुड़े रिकम जायागी तो पाकिस्तान की फौज भी बैठी हुए है। जो इतनी सहाफी ने ये संसेनी फेलाई है फिर तो सुप्रेम कोट को या किसी इदारे को डॉक्टर शायद मसूद किता तलब कर लेना चाहिए कि जनाब आपने ये बात किस तरह कही है आप जब अगर नबर करचिक भी करें तो ये रिकम जो है इस तरह बेज़ना जो है ना जरा भार और पाकिस्तान की जो विट्रेड है वो भी इससे बहुत कम है तो ये कोई बात कहते हैं लगा नहीं हो रही है ठीक है चले एक और मामला जो भी हम बात कर रहे थे जनूबी पंजाब सुपा उस पर भी खादर सादर रफिक साब ने ट्वीट किये वो कह रहे हैं कि आज यका सादर रफिक साब से पूछा जाने वाला सवाल है वो ये है कि जनाब आप पिर इबन वक्तों को रखा की हुआ था अपनी पार्टी में और लेकर आपके पास आते हैं तो ठीक होते हैं अब लेकर और बात भी है खादर रफिक साब भी तो बाद जीदा करते रहे ना अपना चार साल इस ये तो आप फसे होई वो भी तो नहिए भी नहीब में फसे होई ना जाँ अब नहीब फसे हैं बिलकुल लेकर आप तो दोस्त है में मैं ज़्दा तफ्दिशल में नहीं जाना चाहता लेकिन आपको मालूम ही है जो पेरेगान वगरा वाले जो मामलात हैं वो इतने साधा तो नहीं है ना कि उनको अगरिजी में एक मुकूला होता है दो लिव इंग लाव सास्विज यह शीशे गरों में रहने वालों को दूसरों प्थर नहीं पेंगना चाहिए लेकिन उनकी य हैं नहीं लेकिन वह जो मैंने फिर नुक्ता उठाया एंजामे साभ वो भी तो है ना कि ये तमाम लोग अपर्चनिस्ट लग रहे हैं आज मगर जब ये एक उपर्चनिटी के तलाश में थे आपको भी जरूरत थी आपने इनको कुबूल कर लिए नादाब लोगों को ये क लिकीन दिलाते हैं कि हम उपोजिशन में बैठेंगे लेकिन इन लोटों को बलाकर हकूमती बनाएंगा ये तो कभी को ये आई एक रिटेंशन को ये कहां से आईगी निजामे साभ ये हमारी साइस्ट में कभी आप तमखो करते हैं कि आएगी कहीं जब तक नहीं आएगी त पिर आप लोटों का रोना क्यों रोते हैं देखे न जी आयान हो आप कहते हैं लोटों को अभी भी आपने लोटों को शामल किया हाली में हर तरफ लोटा सज्जे कभे लोटे अचा बिल्कुल ठीक है एक और चीज़ है निजामी साभ जो मैं डिस्कस करना चारह हूँ को वक खाजा आरे साब ने अब जो सवाल मैं पूछना चाहता हूँ आपसे वो यह है कि इस पर बार बार यह का जाता है नवार शिर्फ साब एंड कंपनी की जानब से कि देखें जी कुछ निकल ना होता तो दो मैंने में निकल आता तो यह केस को लटकाए जा रहे हैं लटकाए इसके विटनिसेंस हैं उन भी हैं दूसरे यह देखें इजर अधर कॉप्लिकेटिट तीन केसिज़ ने कादे इनको कट्छे कर देना करें यह लग लग करें यह प्रब्लम मुपता क्या है कि नैप के अंदर कभी भी यह नी को समरी ट्रायल तो है नही है नैप के कई केसिज तो अभी मेरे पास तो लिस्ट नहीं है वो दसतर साल बीजबिस साल तो चल रहे हैं जे तो यह तो एक समरी मतलब वो जो आज प्रायम मिनसर ने काया के साथ साथ और एक हफ़ते में साथ साथ और रोजना तीन तीन पेशिया होती हैं मकसद है कि यह बड़ा स्वास्ट ट्र पारिजम में समरी होती है उस्तरा का मामला नहीं है ठीक है अचा और लेकिन वो जो आप में बात कही है वो दुरूस्त है कि डिफेंस की तो स्ट्राटिगी होगी इसको जितना लंबा करें इसमें कोई शक्त नहीं है ना कि देखें जी हमारे केश को लटकाय जा रहे हैं लं जरा मैं मुखतर से बात कहा लूँ और शवाषिव साब से सवाल हुआ कि जी खलाई मखलुक कौन है और ये वो चीज़ पूछी गए उनसे और गाई ये बेतर है आप जा कि उनसे पूछें जो कि खलाई मखलुक कह रहे हैं उन्होंने इन्होंने नवाषिव साब को डिफे यह नहीं जो सिटिंग प्राइम मिनिस्सर है चाहतरा का पाना भी वो दो खुल के डिफेंड कर रहे हैं नौाज श्रीफ को लेकिन शहबाज श्रीफ हो इसे वेटर ऑफ स्ट्रेटिजी यह नहीं भी कह रहा कि हो अपने भाई को डिफेंड नहीं कर रहे हैं यह उनकी एक किसम डील हो गई थी तो आपको अची तरह पता है कि इसमावाज से जब जहाज जाना था तो जनरल एसान थे यह मेरे खाए M.I. अकैट थे उनके अनोंने मिर्टिंग की कि मैं नहीं जाना चाहता इससे पहले जब वो डील पर दस्खत दे तो शहबाज साब के पास आये उनका मै मैं इसमें दस्खत नहीं करूँगा वो अपने आपको अलाग समझते थे कि मैं यहीं रहूँगा उनका जब तक आप दस्खत नहीं करेंगे इस डील या सब जाएंगे या कोई भी नहीं जाएगा तो इनोंने हमेशा अपनी एक अलाग जब एक नाकाम कोशिश की थी वाप जाएंगा और फिर जब इनको एरपोर्ट से वापस भेज़ दिया गया था नहीं लेकिन मैं आपको आपने पूछा है तो जब सेवन्टीथ अमेंटमेंटमेंट आई है मुशरफ साब की तो नवाज शरीफ से एक डील करने ही कोश्च की गई जदा में कुछ इमिसरीज जो हैं जी जी ओमियान वाज शरीफ नहीं बनें तो उस वकद भी अगर आप देखें तो मुशरफ साब जो हैं जिस दिन नाइटी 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 नाइन का बाराक तूबर को कूव हुआ है उससे एक शाम पहले शाबाश शरीफ साब मेरे घर पे ते और अनक तुम इदर आ लो, क्योंकि यहां मादलात खराब हैं, तो मुश्रम साब कभी एक शवाज शरीफ के लिए सौफ का उनर था, ठीक, सही है, चैले, बहुत शुक्रिया ने सामी साब प्रोग्राम में शर्कित करने के लिए, अब शवाज शरी निसार के बारे में जो कुछ काया ह करें, ज़रा जजब काबू रखा करें, यह आज का प्रोग्राम था नाजरीन इस पर अपना फीड़बैक दीजेगा, मुझे आज़िए, अलावेस.